करिश्मा बुलेटिन की हम शुरुआत करते हैं एक बड़ी खबर के साथ और ये खबर सीधे आपसे जुड़ी हुई है और आम आदमी के जेब पर भारी पड़ने वाली है। देश के कई शहरों में प्याज की कीमत आसमान छू रही है। प्याज की कीमत शतक के करीब पहुँच चुकी है और लगातार बढ़ती कीमतों पर काबू पाने के लिए केंद्र ने स्टॉक लिमिट लागू कर दी है। ये स्टॉक लिमिट होलसेल और रिटेल दोनों प्रकार के कारोबारियों पर इकतीस दिसंबर से लागू रहेगी, जिसके तहत होलसेल कारोबारी 25 टन प्याज का भंडारण कर सकते हैं, तो वहीं रिटेल कारोबारी दो टन का प्याज का स्टॉक रख सकता है। केंद्र ने राज्य को सेंट्रल बफर स्टॉक से प्याज लेने के लिए कहा है, जिसके बाद व्यापारी अब राज्य सेंट्रल बफर स्टॉक से प्याज लेकर रिटेल में बिक्री कर सकते हैं। तो आसमान छू रही है प्याज की कीमत, इस साल कम नहीं होंगे प्याज के दाम। ये एक बड़ा सवाल। 60 से 100 रुपए किलो प्याज मिल रही है, सरकार ने स्टॉक लिमिट लगाई है। तो लगातार बढ़ती कीमतों पर काबू पाने के लिए केंद्र सरकार ने स्टॉक लिमिट लागू कर दी है और ये स्टॉक लिमिट होलसेल रिटेल दोनों प्रकार के कारोबारियों पर 31 दिसंबर तक लागू रहेगी। होलसेल कारोबारी 25 टन तक स्टॉक कर सकेंगे, रिटेल कारोबारी दो टन तक प्याज का स्टॉक कर सकेंगे। तो 31 दिसंबर तक ये रोक रहेगी। चलिए हम जान लेते हैं ज्यादा कि कहाँ कितना भाव प्याज का चल रहा है। भोपाल से इस वक्त हमारे संवाददाता वासु चौरे जुड़ चुके हैं और उसके साथ ही उज्जैन से संतोष कृष्ण हमारे साथ जुड़ चुके हैं और ग्वालियर से प्रहलाद सेन हमारे साथ जुड़े हुए हैं। सबसे पहले राजधानी भोपाल की ओर रुख करते हैं हमारे संवाददाता वासु के पास। वासु, प्याज की कीमतें रुला रही हैं, आसमान छू रही हैं और आम आदमी की जेब पर काफी ज्यादा भार पड़ेगा। ये बताएँ भोपाल में प्याज के आखिर क्या दाम है और आखिर क्यों प्याज की कीमतें इतनी बढ़ती जा रही हैं?
बिल्कुल ठीक है करिश्मा, आपने प्याज जो है वो लोगों को अब काफ़ी परेशान कर रही है, क्योंकि प्याज ऐसी सब्जी है जिसका अमूमन हर चीज़ में उपयोग किया जाता है। भोपाल की अगर बात की जाए तो हम बिट्टन मार्केट में मौजूद हैं, जहाँ एक बड़ा जो है फुटकर बाजार है। यहाँ पर बड़ी संख्या में लोग पहुँचते हैं खरीदारी करने। आज जो यहाँ पर प्याज के दाम है वो साठ रुपये से सत्तर रुपये प्रति किलो तक बने हुए हैं। हालाँकि कुछ दिनों पहले यही दाम पचास से साठ रुपये किलो थे, लेकिन करीब दस रुपये का उछाल आज ही यहाँ पर देखने को मिल रहा है। इसके पीछे बड़ी वजह ये बताई जा रही है कि कोविड नाइन्टीन का जो संक्रमण काल है उसके चलते अब भी जो सब्जियों की आवक है वो आ, कम बनी हुई है। वहीं पिछले दिनों करिश्मा जो मध्य प्रदेश में भारी बारिश के चलते बाढ़ की स्थिति बनी, उससे भी फसलें जो हैं सब्जियों की नष्ट हुई हैं, उसके चलते भी अब भी जो है वो सब्जियों के दाम कम होने का नाम नहीं ले रहे हैं। इसके अलावा एक बड़ा फैक्टर ये भी है करिश्मा कि जो पेट्रोल और डीजल के बढ़े हुए दाम है, जिसके चलते ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस काफ़ी हाई हो गए हैं और जो सीधा असर डालते हैं सब्जियों की कीमत पर। तो ये जो तीन बड़े फैक्टर हैं ये जिम्मेदार बताए जा रहे हैं जिस तरीके से सब्जियों के दाम बढ़े हुए हैं। हालांकि अब केंद्र सरकार ने भी इसके लिए व्यवस्था की है कि ताकि जो स्टॉक लिमिट की है, ताकि जो प्याज के दाम है वो आ, उन पर जो काबू पाया जा सके। लेकिन प्याज के अलावा जो अन्य सब्जी हैं करिश्मा, उनके दाम भी यहाँ पर काफी बढ़े हुए हैं। आलू की कीमत चालीस से पचास रुपए प्रति किलो पहुंच चुकी है, गोभी साठ रुपए प्रति किलो बिक रही है। हालांकि दूसरी सब्जियों के मुकाबले भटे की कीमत थोड़ी सी कम है, तीस रुपए से पैंतीस चालीस रुपए तक जो अलग अलग प्रकार के भटे आते हैं वो बिक रहे हैं। टमाटर के जो दाम है वो साठ रुपए किलो यहाँ पर बताए जा रहे हैं, बने हुए हैं। इसी तरह जो एवरेज अगर सब्जियों का भाव देखा जाए तो पचास रुपए प्रति किलो तक बना हुआ है। लेकिन सबसे ज्यादा जो कीमतों में इजाफा हुआ है वो जो प्याज की कीमत है उसमें इजाफा यहाँ पर नजर आ रहा है। हालांकि दुकानदारों से बात करते हैं, उनसे पूछते हैं, सर कब तक आपको लगता है कि इन कीमतों पर काबू पाया जा सकेगा?
अभी तो सर अभी तो महंगी हुई है, अभी तो एक हफ्ते से महंगी हुई प्याज। पहले सस्ती थी, पहले चालीस पचास रुपये किलो थी। इस टाइम महंगी प्याज हुई, पता नहीं माल ही नहीं आ रहा। इस, इस चक्कर में कोरोना मारा के चक्कर में भी नहीं आ रहा। और ये अभी प्याज अभी वही महंगी, पहले आलू था महंगा थोड़ा।
जैसे जैसे ठंड का शुरुआत होती है हम देखते हैं कि दाम कम होते हैं, तो कैसा ऐसे इस बार उम्मीद है आपको?
नहीं, इस बार है तो उम्मीद हो जाएगा, मतलब लेट होगा मगर हो जाएगा सस्ता।
अच्छा, तो सब्जियां महंगी हैं सर, तो आपके जो व्यापार पे कितना असर पड़ रहा है? क्या लोग उसी हिसाब से सब्जियां खरीद रहे हैं जैसे अमूमन खरीदते थे?
हाँ, ऐसे खरीदा ना पहले सर, मतलब थोड़ा कम आ रहा, मतलब पहले। अभी सब्जी महंगी है ना थोड़ी सब्जी, हाँ असर पड़ा धंधे पे असर पड़ रहा।
तो देखिए करिश्मा, जो दुकानदार हैं, जो फुटकर विक्रेता हैं, साफ तौर पर उनके धंधे पर भी असर पड़ रहा है, क्योंकि सब्जियों के दाम इतने ज्यादा हैं तो लोग उतनी संख्या में पहुंच नहीं रहे हैं सब्जियां खरीदने, और सब्जियां खरीदते भी अमूमन तो जो लोग पहले एक से दो किलो तक प्याज ले जाते थे वो आधा किलो एक किलो में अपना काम चला रहे हैं ताकि उनका बजट ना बिगड़े।
जी। हम्म।
तो कहीं ना कहीं बढ़े हुए सब्जियों के बढ़े हुए दामों ने लोगों का बजट भी यहाँ पर बिगाड़ दिया है। तो अब उम्मीद यही है कि कुछ ऐसी पॉलिसीज सरकार के द्वारा बनाई जाए जिससे इन तमाम जो सब्जियों की कीमतें हैं इस पर नियंत्रण किया जा सके और पेट्रोल डीजल के दामों पर थोड़ा सा कम करने का भी प्रयास किया जाए।
ठीक है,
करिश्मा।
बिल्कुल, और आम आदमी का बजट बिल्कुल बिगड़ गया है। वासु, आपने ठीक कहा। आप सीधा हम रुख करते हैं ग्वालियर की ओर, हमारे संवाददाता प्रहलाद सेन जुड़ चुके हैं। प्रहलाद, ये बताएं कि ग्वालियर में प्याज के क्या भाव चल रहे हैं? लोग तो काफी ज्यादा परेशान होंगे, वहां लोगों की क्या प्रतिक्रियाएं हैं?
देखिए, प्याज के दाम जो हैं आसमान छू रहे हैं। इस वक्त हम मौजूद हैं ग्वालियर की छतरी मंडी स्थित सब्जी मंडी में। यहाँ पर प्याज के दाम सुनकर लोगों को पसीने छूट गए। प्याज अपने दामों से लोगों को रुला रही है। हम बात करने की कोशिश करेंगे जो लोग यहाँ प्याज खरीदने आए थे। प्याज के दाम सुने तो कैसा लगा सुनकर?
सुनकर ऐसा लगा कि मतलब यानी बहुत ज़्यादा दाम है और इतना दाम होना नहीं चाहिए। आम आदमी प्याज नहीं खरीद पा रहा है। साठ रुपया के ऊपर प्याज चल रहा है।
बिल्कुल,
और इस तरीके से अगर बढ़ती रही प्याज तो प्याज लेना ही आदमी भूल जाएगा।
बिल्कुल। और अन्य सब्जियों के क्या हाल है अगर बात करें आलू की और भिंडी, तोरई, हरी मिर्ची?
हाँ, और सब्जियाँ भी महँगी हो गई हैं। आलू भी पचास रुपया किलो के ऊपर हो गया है, तुरई भी पचास से ऊपर चल रही है, भिंडी भी चालीस से ऊपर चल रही है, टमाटर भी पचास से ऊपर चल रहा है। सभी सब्जियाँ महँगी होती जा रही हैं और आम आदमी के लिए बहुत बड़ी परेशानी पैदा हो रही है।
बिल्कुल, कुछ लोग और हैं। बाबूजी, सब्जियाँ क्या कह रही हैं, घर का बजट कैसा गड़बड़ाया हुआ है?
पूरा बजट गड़बड़ाया हुआ है, शासन कुछ ध्यान नहीं दे रहा है, जमाखोरी हो रही है। जो मंडी में, बड़ी मंडी में बीस रुपये है, यहाँ पर चालीस रुपये है।
क्या क्या कहना चाह रही थी आप?
कहना चाह रही हूँ कि टमाटर टमाटर इतने महँगे हैं, सारी चीज़ें सब्जियाँ महँगी हैं और और आलू इतने महँगे हो गए हैं। अभी तीस पैंतीस चार पचास हो गए हैं आलू, इतने महँगे हो गए हैं। आदमी करे तो करे क्या। प्याज देखिए कितनी महँगी हो गई है।
बिल्कुल, ये त्योहारी सीजन है, ऐसे में कितनी परेशानी होती है, कैसे चलता है घर?
अब घर कैसे चलेगा आप बताइए। इस समय लोगों को वेतन भी नहीं मिल रही है कि दो दो तीन तीन महीने की वेतनें उनकी दो दो चार चार सौ दो दो हज़ार रुपये पकड़ा देते हैं, दस दस हज़ार जो मिलते थे लोगों को। कितने लोग परेशान हो रहे हैं, बेरोजगार पड़े हुए हैं। क्या जनता क्या करेगी क्या?
बिल्कुल, तो लोग बेहद परेशान हैं। ऊपर से कोविड महामारी के बाद जिस तरीके से लोगों को रोजगार उनका छिना है, उन्हें वेतन समय पर नहीं मिल पा रहा है और ऊपर से महँगाई की मार, तो दिक्कत बहुत होती है।
ठीक है।
हम बात करने की कोशिश करेंगे जो प्याज के कारोबारी हैं, आखिर क्यों महँगी है बाबूजी प्याज, आखिर क्या वजह है?
होलसेल मार्केट महँगी बोल रही है सर जी। होलसेल मार्केट महँगी बोल रही है। वहाँ से हम ला रहे हैं पचपन रुपये किलो होलसेल रेट है इस प्याज की और साठ की बेच रहे हैं, जिसमें दो परसेंट टैक्स भरना पड़ता है और दो मजदूरी है। एक वहाँ से उठवाने की, एक वहाँ से यहाँ तक लाने की। एक किलो पे हमारा मार्जिन दो रुपये है बस केवल। इतनी महँगी माल बेचने के बाद भी एक किलो पे मार्जिन हमारा केवल दो रुपये है।
बिल्कुल, जो विक्रेता हैं उनकी अलग परेशानी है, लेकिन सब्जियाँ महँगी हैं, उससे लोगों के घर का बजट बिगड़ा हुआ है।
हम्म। ठीक है।
लगातार जो सब्जियाँ हैं उनके दाम आसमान छूते जा रहे हैं।
ठीक है प्रहलाद।
कुछ हरी सब्जियों पे बातचीत कर लेते हैं, कितने रुपए किलो है ये तोरई, कितने रुपए किलो दे रहे हैं?
जी जी।
तोरई तीस रुपये किलो और बढ़िया बीस रुपये किलो।
बिल्कुल, सभी सब्जियाँ महँगी हैं और लोगों का बजट पूरी तरीके से बिगड़ा हुआ है।
चलिए प्रहलाद, हम समझ सकते हैं कि आम आदमी कितना ज़्यादा परेशान चल रहा है और हरी सब्जियों के भी दाम बढ़ चुके हैं, प्याज के दाम भी बढ़ते जा रहे हैं।
फिलहाल दूर दूर तक उम्मीद।
तो ऐसे में कैसे आखिर वो आम इंसान जिसको अभी सैलरी तक नहीं मिली है, जैसा कि कुछ लोगों ने जिक्र किया कि कहीं तनख्वाह ठीक तरीके से नहीं मिल पा रही है, ऐसे में वो घर चलाना कितना ज़्यादा मुश्किल हो सकता है, हम समझ सकते हैं। उज्जैन की ओर रुख करते हैं, हमारे संवाददाता संतोष हमारे साथ जुड़े हुए हैं। संतोष, अगर उज्जैन की बात करें तो वहां पर मंडियों की क्या हालत है, हरी सब्जियों की अगर हम बात करें तो उसके भी दाम बढ़े हुए हैं, इसके साथ ही प्याज की कीमतें तो आसमान छू रही हैं। उज्जैन से अभी क्या कुछ ताज़ा जानकारी मिल पा रही है?
बिल्कुल करिश्मा, बताना चाहें जिस प्रकार पूरे देश में पेट्रोल और डीजल को लेकर जो महँगाई की दरें बढ़ी हैं उसका खासा असर उज्जैन की महाकाल की नगरी में भी दिखाई दे रहा है। हम आपको इस वक्त दिखाते हैं, ये है उज्जैन मंडी, जहाँ पर हर प्रकार के जो यहाँ घरेलू इंसान है वह यहाँ पहुँचते हैं, हरी सब्जियाँ लेने पहुँचते हैं, आलू प्याज लेने पहुँचते हैं, लहसुन लेने पहुँचते हैं। लेकिन इस समय जो आज महाअष्टमी का पर्व है, महाअष्टमी के दिन बड़ी तादाद में लोगों के घरों में कन्याओं का भोजन भी होता है और साथ ही खास यहाँ की जो परंपरा चली आ रही है साग पूड़ी की, यहाँ उज्जैन में परंपरा है, साग पूड़ी के साथ कन्याओं को जिमाया जाता है।
हम्म।
उसके कारण आज जो आलू की कीमत है लगभग लगभग 40 से 45 रुपए किलो तक गया है। और प्याज की बात करें तो प्याज की 60 से 80 रुपए तक किलो घरों में प्याज जा रहा है। लेकिन कहीं ना कहीं इस प्रकार की जो हरी सब्जियां हैं, हरी सब्जियों को भी हम आप हमारे कैमरामैन गगन को बोलेंगे दिखाया जाए। ये जो ग्वार फली है, ग्वार फली भी कम से कम 40 से 50 रुपए किलो तक गई है। मैं जो मेथी है, हरी मेथी आती है, हरी मेथी अधिकतर लोगों की पसंद रहती है, तो 60 से 80 रुपए किलो तक हरी में जो सब्जियां हैं वो यहाँ तक गई हैं। हम खास चीज़ यहाँ बताना जो यहाँ का पूरा जो मार्केट है वो सब्जी मार्केट में मालवा की जो सब्जियाँ आती है वो हरी ताज़ी आती हैं। खासकर मटर की बात करें तो मटर तो 140 से 160 रुपए किलो तक यहाँ का जो खाचरोद में सबसे ज़्यादा मटर उगाया जाता है वो 140 से 160 रुपए किलो तक यहाँ जा रहा है। तो कहीं ना कहीं ये जो आम इंसान की लोगों का भार है वो बढ़ चुका है, क्योंकि जिस समय कोरोना का संकट चल रहा है, कोरोना में बेरोजगारी बढ़ी है, बेरोजगारी के साथ जो घर परिवार, जो मध्यम परिवार है और जो गरीब तबका है उनके लिए खान पान का भी एक वक्त का खाना कम से कम सौ रुपये प्रति व्यक्ति के आसपास पड़ जाता है।
जी। हम्म। ठीक है।
और हनुमान बात करें तो जो अमीर वर्ग है उनको कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन जिस प्रकार मध्यम परिवार है और जो गरीब तबका है उसके लिए आज का खाना कम से कम इतना महंगा पड़ता है कि वो दाल रोटी भी सुकून से नहीं खा पाता।
जी बिल्कुल। हम्म।
जी करिश्मा।
बिल्कुल बिल्कुल संतोष, आपने ठीक कहा। और अब बहुत ज़रूरी है कि सरकार कोई पॉलिसी लेकर आए ताकि प्याज की कीमतों पर, इसके साथ ही जैसा कि वासु भी जिक्र कर रहे थे कि पेट्रोल डीजल की कीमतों पर भी लगाम लग सके, क्योंकि जिस तरीके से ये रेट्स बढ़ते जा रहे हैं, ऐसे में कोरोना संकट काल में एक तरफ महामारी, दूसरी तरफ बेरोजगारी, तो काफ़ी सारी दिक्कतें आम इंसान इस वक्त झेल रहा है। सीधा बिलासपुर की ओर रुख करते हैं, उमेश मौर्य हमारे साथ जुड़ चुके हैं। छत्तीसगढ़ में किस प्रकार की स्थितियां हैं, बिलासपुर से वो हमें ताज़ा अपडेट देंगे। उमेश, बताएं कि अगर वहां पर मंडियों के क्या हाल हैं, प्याज की कीमतें खास तौर से कितनी बढ़ी हैं, कितनी घटी हैं, हरी सब्जियों की भी बात करें तो क्या हाल है?
देखिए, बिलासपुर के मैं सबसे बड़े चिल्हर बाजार में मौजूद हूँ, सब्जी मार्केट में, बृहस्पति बाजार में। यहाँ पर अब जो सब्जियों के रेट है वो आसमान छू रहे हैं। अगर आलू और प्याज की बात करें तो आलू 45 से 50 रुपए किलो और प्याज जो 70 से 75 रुपए के प्रति किलो की दर से बिक रहा है। और इसका मुख्य वजह जो सामने आ रही है वो ये है कि आवक कम है। यही वजह है कि जो पुराने स्टॉक रखे माल हैं उन्हें ही उनका उन्हें ही बेचा जा रहा है। मंडियों में भी जो चिल्लर व्यापारी हैं वो वो हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे पूछते हैं आखिर किस क्या वजह है कि अचानक से ये दामों में वृद्धि हुई है।
माल का शार्टेज है। माल का शार्टेज है इसलिए महँगा बिक रहा है। अब बिक्री भी कमज़ोर है। नया फ़सल क्या पानी की वजह से बर्बाद हो गया है। इसी की वजह है।
दुकानदार का कहना है कि जो पुराना जो सामान है, जो पुराना स्टॉक था, उसको ही अभी मार्केट पे बेचा जा रहा है। क्योंकि जो अभी जो बारिश हुई थी बीते दिनों कर्नाटक, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश में जो बारिश हुई थी, उसमें बड़ी मात्रा में प्याज के फसलों को नुकसान हुआ था। यही वजह है कि जो मार्केट में अभी प्याज आ रहा है उनके दामों में काफ़ी वृद्धि है और जो लोग हैं वो मजबूर हैं महंगे दामों पर खरीदने के लिए। हालांकि यहाँ पर लगातार ये इस चीज़ की भी शिकायतें सामने आ रही थी कि कालाबाजारी की बात सामने आ रही थी, तो जिसे देखते हुए जिला प्रशासन ने सख्त निर्देशित किया है खाद्य विभाग को कि तमाम वो चिल्लर और खुदरा व्यापारी जो हैं उनके यहाँ रेट लिस्ट जारी की जाए, लिस्ट रेट लिस्ट दुकानों में चस्पा किया जाए ताकि ग्राहकों को रेट पता रहे।
ठीक है।
और यही बात को लेकर जो दुकानदार है वो भी एहतियात बरतते हुए दुकान में किस तरह से रेट लिस्ट चस्पा किया है, शासन ने निर्देशित किया है, किस तरह से रेट लिस्ट जारी किया है आप लोगों ने?
रेट लिस्ट अगर हम लेके बेचेंगे तो हम दागी सड़ा गला निकलेगा, उसको कैसे करेंगे? रेट लिस्ट मतलब जो कम से कम जैसे पाँच रुपये किलो हमको मार्जिन देंगे तो हम लोग छाँट नहीं बेच पाएँगे। बोरी खड़ा करेंगे, एक तरफ़ से भर देगा रख के, भर के दे देंगे। अगर छाँट मतलब जैसे हम बासठ प्याज लाते हैं, हमारा सत्तर खरीद पड़ जाता है।
ये असमानताएं देखी जा रही है, थोक में जा कम मात्रा में और चिल्लर में ज्यादा मात्रा में बेचा जा रहा है, ऐसी भी शिकायतें मिल रही हैं।
हमारा प्याज जो है बासठ खरीदी है, इसको हम सत्तर बेचते हैं, सौ को डेढ़ बेचते हैं, इसका राटल जो निकलता है पचास बेचते हैं, एक आध दो किलो फेंकते हैं। कुल मिला के एकदम बराबर है, कमाई नहीं इसमें।
सुन सकती हैं करिश्मा की दुकानदारों का कहना है कि प्याज के जो माल है वो अब बहुत स्टॉक रखे हुए हैं और ख़राब हो रहे हैं।
जी जी।
यही वजह है कि उन्हें कई बार दा, ज़्यादा दामों में भी बेचना पड़ता है।
हम्म। ठीक है।
और यहाँ जिला प्रशासन ने भी इसे लेकर सख्त निर्देशित किया है कि तमाम उन दुकानों में रेट लिस्ट जारी करें ताकि जो उपभोक्ता हैं उन्हें कम दामों पर और सही रेट पर प्याज उपलब्ध हो सके।
हम्म। ठीक है। हम्म हम्म। चलिए ठीक है, आप बने रहे हमारे साथ। अब जगदलपुर की ओर रुख करते हैं, हमारे संवाददाता प्रशांत गजभिये वहां से जुड़ चुके हैं। प्रशांत, क्या वजह बताई जा रही है कि प्याज के दाम वहां पर इतने बढ़ते जा रहे हैं? हालांकि हमने जाने की कोशिश की, मध्य प्रदेश में भी हालात ऐसे ही बने हुए हैं। छत्तीसगढ़ के जगदलपुर में अगर हम बात करें तो कैसे हालात हैं, मंडियों में क्या भाव चल रहा है प्याज का और हरी सब्जियों का?
जी बिल्कुल करिश्मा, जगदलपुर की भी कमोवेश वही स्थिति बनी हुई है और यहाँ पे भी प्याज के दाम जो है वो आसमान छू रहे हैं। और अभी हम सब्जी मंडी में मौजूद हैं, यहाँ जो प्याज और आलू के होलसेलर हैं उनसे ही बातचीत करते हैं। भैया बताएँगे कि प्याज का फिलहाल क्या रेट चल रहा है और क्यों इतना जो है महँगा बिक रहा है अभी प्याज?
प्याज अभी यहाँ साठ से सत्तर रुपए किलो बिक रहा है और सभी तरफ बारिश होने की वजह से नए प्याज की आवक में अभी समय है, इसलिए पुरानी कीमतों, पुरानी प्याज की कीमतों का वो तो रेट तो रहेगा ही यहाँ पे। और खुदरा में जनरली क्या होता है, एक्सपोर्ट क्वालिटी यहाँ आती नहीं है, सेकंड क्वालिटी आती है। और सेकंड क्वालिटी आने से हम लोग तो साठ से पैंसठ रुपए में बेच रहे हैं माल, लेकिन खुदरा में अस्सी रुपए इसलिए बिकता है प्याज कि उसमें से छटिंग जो निकलती है, जैसे पचास के जी प्याज लिया आपने, उसमें से घर खाने के लायक प्याज बीस के जी निकलता है, बाकी के छिलके पत्ती वगैरह रहती नहीं तो उसको कम कीमतों में बेचना पड़ता है।
फिलहाल जो रेट इतने बढ़े हुए हैं, अमूमन इस मौसम में हमने देखा है कि 40-45 रुपए किलो ज़्यादा से ज़्यादा प्याज जाता है, लेकिन इस बार खुले बाजार में देख रहे हैं हम कि लगभग 80 से 90 रुपए किलो जा रहा है। और वहीं आप लोगों के पास यहाँ पे जो होलसेलर्स हैं उसमें लगभग 60 से 70 रुपए के बीच में जो है अमूमन रेट जा रहा है। इतना रेट का अंतर क्यों आ रहा है?
इसका रेट का अंतर इसलिए आ रहा है कि लॉकडाउन के चलते बहुत से लोग बेरोजगार हो गए हैं और शहर के बहुत सारे क्षेत्र में लोग बैठ रहे हैं, उनको अपनी रोजी निकालना है, परिवार का खर्चा निकालना है, माल डैमेज निकलता है उसको कहाँ ले जाएँगे, इस वजह से वो माल महँगा पड़ रहा है इन लोगों को। और कीमतों में यदि दो महीने के अंदर प्याज आ जाती है, यदि प्याज नहीं आती है दो महीने के अंदर तो संभवतः प्याज नब्बे से सौ रुपए तक पहुँच सकती है।
हम्म।
खुदरा
अगर होलसेल मार्केट में 90 से 100 रुपए अगर प्याज पहुँचता है तो रिटेल मार्केट में रेट और भी ज्यादा बढ़ सकता है। जिस तरीके से आज हम जब यहाँ पे पहुँचे तो हमने देखा कि फूड से संबंधित जो भी कर्मचारी अधिकारी भी यहाँ पहुँचे हुए थे, क्या कुछ नियम कानून और किस तरीके से जो है आप लोगों के सामने जो है नियम रखा है उन्होंने?
नियम तो ऐसा कुछ नहीं है उनका, नियम तो यही है कि माल की आपूर्ति होनी चाहिए और कीमतों में नियंत्रण करने के लिए रोज उनको स्टॉक और हमारा रेट का रोज उनको रिपोर्ट देनी पड़ती है, और ऐसा तो कुछ विशेष नहीं है।
तो देखिए करिश्मा की रोज अब फूड के जो कर्मचारी अधिकारी वो यहाँ पे पहुँच रहे हैं ताकि जो प्याज की जो बढ़ते हुए दाम है उसको नियंत्रित कर सके किसी प्रकार से।
जी।
जिस तरीके से होलसेल में जो रेट है लगभग 60 से पैंसठ रुपए किलो यहाँ पे होलसेल का रेट है, लेकिन वही प्याज जब खुले बाजार में पहुँच रहा है तो वो 80 से 90 रुपए किलो बिक रहा है, जिसका जिसकी वजह यही है कि जो बोरी में जो माल रहता है उसको जब खोलते हैं तो खुले व्यापारी तो उसमें से कई माल जो है खराब निकलते हैं और कच्चा माल है और लगातार अगर बिकता नहीं है तो वो खराब होता है, जिसके कारण से खुले बाजार में रेट काफी ज्यादा बढ़ते जा रहे हैं।
हम्म। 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 हम्म।
और साथ ही साथ अगर डेढ़ से दो महीना ऐसी स्थिति बनी रहे और बाहर से अगर माल की आपूर्ति नहीं होती है तो ऐसी स्थिति में सौ से अधिक रुपए जो है प्याज के दाम हो सकते हैं। जी करिश्मा।
जी बिल्कुल, और जिस तरीके से देखिए चार बड़े राज्यों से ये प्याज का उत्पादक होता है आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, गुजरात और बिहार, और इस वक्त बाढ़ जैसे हालात और दूसरी बात ओलावृष्टि, तो ये भी वजह बताई जा रही है कि प्याज उगाने वाले किसानों को भारी नुकसान हुआ है और तभी विक्रेता भी कह रहे हैं कि हम अपनी तरफ से क्या करें। अब आप तीनों से मैं संक्षिप्त में जानना चाहूंगी कि मंडी विक्रेता से जरा पूछिए, क्या ग्राहक पहुंच रही हैं प्याज लेने के लिए? हालांकि प्याज एक ऐसी ज़रूरत है कि खाने में उसका इस्तेमाल तो होता ही है, लेकिन लोगों का क्या कुछ रिएक्शन सामने आ रहा है? क्या लोग उसी जिस प्रकार से ले जाते थे प्याज वैसे ही ले रहे हैं? संतोष, सबसे पहले मैं आपसे जानना चाहूंगी, संक्षिप्त में आप पूछिएगा, इसके बाद प्रशांत और इसके बाद मैं उमेश के पास जाऊंगी।
बिल्कुल करिश्मा, हमारे साथ इस समय जो यहाँ सब्जी खरीदने आए हैं, आलू प्याज खरीदने आए हैं, हम उनसे चर्चा करेंगे। भैया, आज के ज़माने में महंगाई कितनी मार झेल रहे हैं आप?
हाँ, महंगाई तो है, सब्जियों में महंगाई थोड़ी सी बढ़ी है, लेकिन सीजन थोड़ा सा कम होगा तो हो सकता है कि मतलब रेट में भी फ़र्क आएगा।
आज आपने आलू प्याज खरीदे, क्या रेट में दिए गए?
अभी आलू प्याज तो सब साइड नहीं किया हूँ, लेकिन फोर्टी रुपीज़ आलू का है और फोर्टी फिफ्टी सिक्सटी रुपीज़ करीब प्याज का है।
हाँ, बिल्कुल साठ रुपए किलो के आसपास यहाँ जो कस्टमर है उनका ये कहना है कि हमने खरीदा है। तो कहीं ना कहीं ये जो महंगाई की मार है और यहाँ जो सब्जी दुकान संचालक हैं, हम उनसे भी चर्चा करेंगे।
हम्म हम्म
दादा, आज जो होलसेल मार्केट से सब्जी है वो क्या क्या रेट में आई है आपके पास?
ठीक है, चलिए संतोष, अब मैं सीधा रुख करती हूँ प्रशांत के पास। प्रशांत, ये बताएं कि कुछ मोल भाव हो रहा है विक्रेताओं की तरफ से और जो कस्टमर्स पहुंच रहे हैं उनका क्या कुछ रिएक्शन है? छोटे से में इसका मैं जवाब चाहूंगी आपसे।
जी बिल्कुल करिश्मा, लॉकडाउन ने तो ऐसे ही लोगों की आर्थिक तंगी बना रखी है और उसके बाद जो है अब प्याज के रेट भी जो काफी बढ़ गए हैं। बताएंगे सर कि प्याज लेने के लिए पहले जिस तरीके से लोग पहुंचते थे, क्या अभी भी उतने ही लोग पहुंच रहे हैं और क्या मोलभाव की स्थिति क्या रहती है?
नहीं, अब तो कम लोग आ रहे हैं प्याज लेने, प्याज की खपत भी कम हो गई है। जैसे पहले रसोई में पाँच किलो लगती थी तो लोग महंगा होने की वजह से अब तो दो किलो ही उपयोग कर रहे हैं। तो वैसे ही खुदरा व्यापारी हैं जो अधिक से अधिक बेचते थे, आजकल कम ले जा रहे हैं माल, तो रिक्वायरमेंट कम हुई है माल की, रेट अधिक होने की वजह से।
चलिए, यही जानना चाहती थी मैं, प्रशांत की रिक्वायरमेंट कम हुई है, लोग पहुंच रहे हैं प्याज लेने के लिए, लेकिन जैसे ही भाव सुन रहे हैं तो चार किलो की बजाय दो किलो लेके जा रहे हैं।
तो रेट अधिक होने की
उमेश हमारे संवाददाता जुड़ चुके हैं। जी उमेश, बताएं क्या वहां पर मोल भाव जैसी स्थिति है और कस्टमर पहुंच रहे हैं तो उनका क्या रिएक्शन सामने आ रहा है?
जी जी जी, जैसे कि हम लोगों ने कुछ कस्टमर से बात किया तो उनका कहना था जो पहले वो कभी एक से डेढ़ किलो प्याज लेकर जाते थे, उन्हें आज मजबूरी में आधा या एक किलो से ही काम चलाना पड़ रहा है। हमारे साथ हैं कुछ खरीदार जो यहाँ पर पहुंचे, उनसे ही बात करते हैं कि सर, इस बार प्याज के दामों में लगातार वृद्धि हो रही है, कितना रेट है और किस तरीके से आप खरीदी कर रहे हैं?
प्याज का रेट सत्तर के ऊपर ही बता रहे हैं, कुछ लोग सत्तर बता रहे हैं।
ज़्यादा लेने से ये साठ या पैंसठ में दे रहे हैं। मैं खुद पाँच किलो लेके आ रहा हूँ। जब से लॉकडाउन लगा है उसके बाद से मैक्सिमम जो जो आदमी खरीद रहे हैं वो राशन किराने के सामान और सब्जी ही खरीद रहे हैं।
हम्म ठीक है।
इसमें रेट कहीं पर भी किसी के पास कोई रेट कंफर्म नहीं रहता कि किसी एक रिस्क रेट्स में रहेगी पूरे मार्केट में वही रेट मिलेगा। रेट फ्लक्चुएट होता है, कहीं किसी के पास कोई चीज़ ज़्यादा में मिलती है, कहीं कोई दस रुपये कम में मिलती है। अब वो तो कैलकुलेशन हम लोग समझ पाते नहीं, जहाँ जो चीज़ फ्रेश और अच्छी दिखती है वहाँ से वो ले लेते हैं।
चलिए, तो लोग पहुंच रहे हैं लेने के लिए और हर जगह हम देख रहे हैं कि हालात ऐसे ही हैं। मध्य प्रदेश की भी बात करें, छत्तीसगढ़ की भी बात करें कि थोड़ी बहुत कटौती अब यहाँ पे की जा रही है, लेकिन बहुत ज़रूरी है कि आप सरकार कोई पॉलिसी लाए और महंगाई पर अंकुश लगाने के लिए सरकार ने जो स्टॉक लिमिट लागू की है, कहीं ना कहीं अब उस पर भी ध्यान देना चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया आप तीनों का हमारे साथ जुड़ने के लिए। साथ ही भोपाल से हमारे साथ संवाददाता वासु भी जुड़े थे, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो प्याज की कीमतें आसमान छू रही हैं और आम इंसान काफी ज्यादा परेशान।